जय गुरु देव जय जिनेंद्रा कैसे हैं आज वे पैश्में आपसे का स्वागत हैं शुब महरत हमेशां से शुब महरत के बारे में बताती आ रही हूँ क्योंकि शुब महरत का हमारे जीवन में बहुत ही जादा महत्व है कोई भी कारे जब शुरू किया जाए और उस कारे को शुब महरत में किया जाए तो उसकी सफलता के आसार और भी जादा बढ़ जाते हैं मन में विश्वास हो जाता है कि ये कारे हमने शुब समय में किया है शुब महरत में किया है तो ये सफल होगा ही होगा तो इसी तरह से आज जिस शुभ योग के बारे में आपको बताने जा रही हूँ त्रिपुशकर योग आगे भी आपको इस योग के बारे में बताया है तो ये योग फिर से आ रहा है बारा जून को तो बारा जून को ये योग बन रहा है कब से कब तक है आगे पूरी वीडि निकलता है दिपुश्कर योग में दो गुना फाइदा होता है जो भी आप कारे करेंगे और तिपुश्कर योग में तीन गुना फाइदा होता है तो कुछ भी कारे इन योगों में करने बहुत ही शुब माने गए हैं शुब इसलिए कहूंगी क्योंकि जब एक कारे आप करत वहन का खरीदना गाए भैस इन सब चीज का खरीदना कोई नया कार्या शुरू करना कोई आपने व्यापार शुरू करना है तो यह ऐसे कार्या आप अगर इस समय में करते हैं तो आपको इनके दोगने फायदे होंगे यहां पे गाई भैस का अगर कहा गया है यहां पे अगर कोई क्रिशी से समंदित कोई व्यक्ति अगर इस वीडियो को देख रहा है तो उनके लिए बहुत ही सुनहरा यह समय होता है कि इस समय में अगर कोई गाई भैस खरीदी जाए ऐसे असार बन जाते हैं तो यही इसका तातपरया है यही इसका अर्थ है तो इन योगों में आप अब इसमें शुब भी करें अशुब भी करें फल एक जैसा ही मिलेगा इन दोनों योगों में कोई भी आप अगर अनिस्ट कारी कारे करते हैं किसी से जगडा कर लेते हैं और या फिर इसमें आप किसी को करजा दे देते हैं या किसी से करजा लेते हैं तो ऐसे कारे आपको नहीं करने चाहिए यहाँ पर इन चीजों का आपको ध्यान रखना है क्योंकि फल आपको दो गुना या तीन गुना मिलने वाला है अच्छा करेंगे तो अच्छा फल मिलेगा बुरा करेंगे तो बुरा ही फल मिलेगा इसलिए इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है लेकिन गलती से कई बार क्या होता है गलती से ऐसा कुछ कार्य हो जाता है अचानक से किसी के साथ जगला हो जाए या कुछ ऐसा कार्य कर लिया जाए मजबूरी में किसी को कर्ज देना पड़ जाए या लेना पड़ जाए ऐसे में इन अनिष्ट कार्यों की शांती के लिए दुपुशकर योग में दो गायों के सम तीन गायों के मुल्य समान धन का दान कर देना चाहिए और साथ ही तीलों से बनी होई पिठी का भी दान कर देना चाहिए तो ये योग टल जाता है और जो आगे अनिस्ट हो उससे आपको निजात मिल जाती हैं तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है पहले से ध्यान रखे कि इस योग में ऐसा कोई कारें ना करें जिससे आपको नुकसान हो तो चलिए बात कर लेते हैं ये समय कब से कब तक है तरी पुशकर योग का समय रहेगा 12 जून 2021 शाम को 4 बच कर 57 मिनट से लेकर 12 जून को ही रात को 8 बच कर 18 मिनट तक लग बग तीन एक घंटे का ये समय है तो इन तीन घंटों के अंदर आप अगर कुछ ऐसा करें करना चाहें तो बिल्कुल आप कर सकते हैं बहुत अच्छा योग है और ऑनलाइन भी अगर आप कोई कारें कुछ ऐसा करना चाहते हैं तो निवेश अगर किसी में करना चाते हैं शेयर मार्केट वगारा जो इनकी नौलेज रखते हैं पहले उनसे परामर्श जरूर कर लें उसके बाद अगर आप शेयर मार्केट वगारा में पैसा लगाना चाते हैं तो लगा सकते हैं तो ऐसे कारे आप घर बैठे भी कर सकते है अगर आपको कोई खरीदारी नहीं करनी आप नहीं कर सकते क्योंकि यह लोगडाउन का समय चल रहा है अभी तो फिलहाल लोगडाउन खुल भी गया है तो ऐसे समय में कोई खरीदारी अगर नहीं हो सकती तो घर बैठे आप अर्निंग का सोर्स भी इस समय में शुरू कर सकते ह तो चलिए आज के लिए विशेश जानकरी यही थी मिलते हैं फिर अगली वीडियो में अगली जानकरी के साथ किसी अच्छे और शुब महरत के साथ तब तक के लिए अपना ध्यान रखें मस्त रहिए स्वस्त रहिए अपने अपनों का भी ध्यान रखिए जै गुरुदेव चाहिए दिने हम राँ